प्यारे साथियों, कोरोना के बढ़ते मामलों के कारण देश में पाबंदियों का दौर फिर से लौट आया है। धीरे धीरे बंदिशें बढ़ती जा रही हैं। इससे आम लोगों की परेशानियां भी बढ़नी शुरू हो गई हैं। दूसरी ओर कोरोना के बढ़ते संक्रमण के बीच सार्वजनिक जगहों पर जाना भी खतरे से खाली नहीं है। इन परिस्थितियों में जहां तक हो सके बाहर जाने से बचना चाहिए। अगर आपने भी पोस्ट ऑफिस में अपना ppf, rd या sukanya जैसी योजनाओं में खाता खोला हुआ है और इन योजनाओं की किस्त भरनी है तो आपको डाकघर जाने की ज़रूरत नहीं है। इन सभी योजनाओं की किस्त आप online जमा कर सकते हैं। तो आइए आपको बताता हूँ step by step process online किस्त जमा करने का। सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर से इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का आईपीपीबी बैंकिंग ऐप अपने स्मार्टफोन में डाउनलोड करना है। ऐप डाउनलोड कर लेने के बाद आपको ओपन न्यू अकाउंट पर क्लिक करना है और अपना इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का अकाउंट खोलना है। और यह अकाउंट खोलने के बाद आपको अपने नज़दीकी डाकघर में सिर्फ एक बार जाना है और अपनी केवाईसी करानी है और इस तरह आपका इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का अकाउंट एक्टिवेट हो जाता है। अब आपको अपने बैंक अकाउंट से India post payment bank account में पैसे ट्रांसफ़र कर लेने हैं। आप अपने किसी भी बैंक अकाउंट से इसमें पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके बाद आपको आईपीपीबी ऐप के option post office scheme service पर क्लिक करना है। आपको जिस योजना की किस्त जमा करनी है rd, ppf, sukanya में से उस योजना को चुन लेना है। अब आपने जिस योजना में पैसा भरने का विकल्प चुना है उस योजना से संबंधित अकाउंट नंबर और कस्टमर आईडी डालनी है जो आपके पोस्ट ऑफिस अकाउंट की पासबुक पर लिखी होती है। इसके बाद आप जितना पैसा भरना चाहते हैं उतनी रकम डालकर पे का बटन क्लिक करना है और इसके बाद मोबाइल नंबर पर प्राप्त हुए ओटीपी को भर देना है और आपके मोबाइल पर सक्सेसफुल पेमेंट का रिमार्क मिल जाता है। प्यारे साथियों, उम्मीद है आपको online किस्त भरने का पूरा प्रोसेस समझ में आ गया होगा। वैसे मैंने इस संबंध में एक और डिटेल्ड वीडियो बनाई हुई है और इस वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करें और ऐसी ही यूजफुल जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Good bye.